Hello friends, welcome back to my channel. तो ये आप देख रहे हैं कि आप सोच रहे होंगे कि मैं ये केक क्यों काट रही हूँ। एक्चुअली मैंने इसे क्रम कोट कर दिया था और फ्रिज में रखा था, और जो आज की डिज़ाइन बनानी हो केक को काट करके ही बनानी है। आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि ये कौन सी डिज़ाइन आ गई, केक को काट करके क्या डिज़ाइन बनाएंगे। तो बस देखते रहिए फ्रेंड्स, पूरा देखिएगा इस वीडियो को और आप अच्छी तरह से समझ जाएंगे। तो इस तरह से दोनों साइड से मैंने केक को इक्वल भागों में काटा है और ये केक है वन के जी का। तो बस <clears throat> आपको ये ध्यान देना है कि जब कट करें तो दोनों साइड बराबर हो। एक्चुअली इसे मुझे सेट रखना कुछ और डिज़ाइन से था, लेकिन अभी गिर गया केक, फिर भी मैंने उसे सेट किया बस हल्के हाथों से, और दूसरा साइड भी मैं इसी तरह से हल्के हाथों से उठा के यहाँ सेट करूँगी। इसके लिए यहाँ पे आपको कंपलसरी है कि केक को क्रम कोट करके फ्रिज में रख दें, इसे सेट हो जाता है। और यहाँ देखिए पीछे से मैंने कट करके निकाला और वैसे ही मैं आगे से भी। अब मैं आपको सस्पेंस में बिल्कुल नहीं रखूँगी फ्रेंड्स, और मैं बना रही हूँ कार, क्योंकि कस्टमर ने ऑर्डर किया था कि उनके बच्चे को कार बहुत पसंद है जिसका बर्थडे था, इसीलिए <laughs> उन्होंने बोला कि कम में ही आप बना देना, मतलब दो पाउंड में ही बना देना। फिर मैंने भी कोशिश किया और बन गया, मीन्स कि वन के जी में ही मुझे बनाना था। फर्स्ट बार बनाया था फ्रेंड्स। तो यहाँ देखिए बस उसे मैंने क्रीम लिया पाइपिंग बैग में और इस तरह से साइड से उसे कवर कर लेना है। तो इस तरह से मैंने उसे अच्छे से चारों तरफ से क्रीम से कवर कर दिया। तो आपको भी ये देखने में लग रहा होगा कि कार का जो है वो स्ट्रक्चर जो है वो खड़ा हो गया है, मीन्स की बेस अब इसे सजाना बाकी है। तो यहाँ मैंने थोड़ी सी क्रीम साइड में और डाली ताकि वो अच्छे से कवर हो जाए और जब मैं लाइनिंग करूँ इसके ऊपर निशान बनाऊँ तो अच्छे से निशान जो है मुझे दिखे, तब मैं कार को अच्छे से सजाने पाऊँगी। तो इस तरह से मैंने इसे कार को भी फिर से क्रम कोट किया और थोड़ी देर के लिए रख दिया था मैंने इसे फ्रिज में। फ्रिज में से निकालने के बाद मैंने स्टार नोज़ल से मुझे डिज़ाइन बनाना है, तो कहीं कहीं मुझे लग रहा है कि क्रीम कम है तो वहाँ पे मैं क्रीम डालते जा रही हूँ ताकि हर जगह अच्छे से कवर हो जाए, क्योंकि मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था तो ईज़िली ये रह जा रहा था आसानी से, क्रीम इसमें स्टिक हो जा रहा था। अब मैं क्या करूँगी, मैंने बड़ा सा टूथपिक लिया है और बस मुझे लाइनिंग इसमें खींच देनी है। लाइनिंग इसलिए यहाँ पे खींचनी है फ्रेंड्स क्योंकि मुझे उसे डिज़ाइन से कवर करना है। तो बस मैं एक हल्का सा निशान बना ले रही हूँ ताकि मुझे डिज़ाइन कवर करने में आसान हो, नहीं तो थोड़ा सा इधर उधर टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, हर तरफ जैसे कि मिरर होता है तो मिरर के बीच में डिवाइड मैंने कर दिया, पीछे में मैंने दिया। अब <clears throat> क्रीम जो है यहाँ पे मैंने लाइट्स दे दी और यहाँ पे भी मैंने कुछ डिज़ाइन बना दिया है। ये है आगे का पोर्शन, पीछे का पोर्शन और ये है फ्रेंड्स आगे का पोर्शन। तो यहाँ भी एक लाइट दे देंगे हम, दोनों साइड में लाइट दे देंगे। और क्रीम जो है इसमें वाइट क्रीम जो मैंने पाइपिंग बैग में डाल रखा है और <clears throat> जहाँ जहाँ निशान लगाना है फ्रेंड्स वहाँ हम लगा देंगे। चक्का वगैरह का भी जहाँ हम लोग चक्का होता है वहाँ भी निशान लगा देंगे। इससे क्या होगा ना कि हम आसानी से आ, कार तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने पाइपिंग बैग में वाइट क्रीम डाली है और छोटा वाला स्टार नोज़ल है। बस जहाँ जहाँ निशान लगाया है उसे पहले हमें वाइट स्टार वाइट क्रीम से फुल कर लेना है। तो यहाँ मैं फिल कर रही हूँ फ्रेंड्स, बस ज़्यादा आपको प्रेस नहीं करना है, छोटे छोटे स्टार निकालने हैं। तो हर जगह जहाँ पे मैं मिरर को भी कर लेती हूँ, जहाँ मिरर का पोर्शन रहता है वहाँ भी मैंने वाइट क्रीम से ही स्टार्स बना दिए हैं और पीछे का पोर्शन में भी। तो हर जगह जैसे मैं बना रही हूँ फ्रेंड्स, आप बस इसे वॉच करना कि कहाँ कहाँ वाइट क्रीम लग रहा है। और उसके बाद भी मैं दूसरा क्रीम भी यूज़ करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने इसमें निशान बना लिया है। तो यहाँ पे हर जगह जो है फ्रेंड्स मैंने वाइट क्रीम को अच्छे से जहाँ जहाँ उसकी ज़रूरत थी लगा दी है। अब क्या हुआ कि क्रीम डालने के बाद निशान छुप गए, तो निशान को मैं फिर से एक बार बना लेती हूँ, बस जहाँ पे क्रीम डाला है वहाँ पे। तो इस तरह से जहाँ पे दोबारा मैंने निशान बना लिया। अब मैंने sky blue colour cream same star nozzle से फिल किया है और जहाँ खाली जगह बच गया है फ्रेंड्स वहाँ पे मैं स्काई ब्लू कलर का क्रीम इस्तेमाल करते हुए इसे बनाऊंगी। स्काई ब्लू कलर और वाइट का कॉम्बिनेशन जो होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। मैं चाहती तो यहाँ पे अनदर कलर भी ले सकती थी, लेकिन ये वीडियो है फ्रेंड्स, तो स्काई ब्लू कलर जो होता है ना उभर के आता है। कुछ कलर ऐसे होते हैं जो अट्रैक्टिव होते हैं, जैसे कि स्काई ब्लू कलर, वो आप कपड़े में पहने या फिर क्रीम में यूज़ करें, वो बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो यहाँ पे चारों तरफ जहाँ जहाँ हमें स्काई ब्लू कलर की आवश्यकता है वहाँ वहाँ हम उस क्रीम से स्टार बना लेंगे। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि पाइपिंग बैग में क्रीम उतना ही डालिएगा ताकि वो कार्डल ना हो और मेल्टिंग कंसिस्टेंसी में ना हो। तो क्रीम थोड़ा थोड़ा ही डालिए, नहीं तो गर्मी का मौसम है और हाथ की गर्मी से क्या होता है ना कि क्रीम जो है वो पिघलने लगता है। तो थोड़ा थोड़ा क्रीम डाल के आप वर्क करेंगे तो क्रीम जो है वो पिघलेगा नहीं और आप इज़िली मतलब कि क्रीम अच्छे से उसका टेक्सचर रहेगा और डाल देंगे। तो लाइट्स जहाँ पे हैं उधर भी हम लाइट्स का जगह छोड़ के स्काई ब्लू कलर का क्रीम जो है क्रीम से हमने फिल कर दिया है। और इस तरह से चक जहाँ पे हमारा चक्का है गाड़ी का वहाँ भी हमने स्काई ब्लू कलर बस उन जगहों को छोड़ते हुए फिल कर दिया है। तो इस तरह से अब केक जो है बिल्कुल कार की तरह दिख रहा है और खूबसूरत भी लग रहा है। यहाँ मैंने Chocolate गनाश लिया है, बस डार्क Chocolate को थोड़ा सा मेल्ट कर दिया, उसमें पानी वगैरह या क्रीम वगैरह कुछ भी नहीं मिक्स करिएगा। इससे क्या होगा ना कि <clears throat> आप सोच रहे होंगे कि हम जेल से क्यों ना करें, लेकिन बिल्कुल जेल से मत कीजिएगा क्योंकि जेल जो है वो मेल्ट होता है और इधर उधर फैलेगा तो कार जो है उसकी फिनिशिंग अच्छी नहीं लगेगी और Chocolate गनाश जैसे ही ठंड में जाएगा तो वो सेट हो जाता है, तो फैलेगा नहीं ये। इसीलिए मैं यहाँ पे Chocolate गनाश का इस्तेमाल कर रही हूँ। सॉरी, Chocolate गनाश नहीं फ्रेंड्स, मीन्स कि मेल्टेड Chocolate, Chocolate गनाश होगा वो भी फैलेगा, इसलिए यहाँ पे आपको बस मेल्टेड Chocolate का इस्तेमाल करना है। बस पाइपिंग बैग में डाल के उसे हर जगह। तो यहाँ पे आपने एक चीज़ गौर की होगी कि जहाँ जहाँ हमने ब्लैक कर दिया तो कार जो है थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगने लगा है और दिखने लगा है कि हाँ ये कार है। बस अब हमें आ, हर जगह जहाँ नीड लग रही है वहाँ पे हमने बस मेल्टेड Chocolate को डाल दिया है। यहाँ लाइट का पोर्शन है वहाँ पे भी मैं डाल देती हूँ। और देख रहे हैं फ्रेंड्स, कहीं भी जो Chocolate है वो फैल नहीं रहा। ये हमने ओरियो बिस्किट ली है और बस उस पर वाइट क्रीम को पाइपिंग बैग में डाल के जिस तरह से व्हील का डिज़ाइन होता है ना, चक्के का डिज़ाइन, उस तरह से मैंने बना लिया। फिर मेरे दिमाग में आया कि इसका आउटर भी कर देती हूँ, तो दूसरा में मैंने आउटर भी किया है। बस इसे तो मैंने डाल दिया है, बस ऊपर से मैं उसमें भी आउटर कर देती हूँ इस तरह से राउंड। और इसी तरह से दोनों साइड में चक्के जो हैं मैंने ऐड किए। तो यहाँ पे बस मैंने प्लकर लिया है। प्लकर से क्या होता है ना कि वो फिनिशिंग रहेगा आपको, तो आराम से आप उसे स्टिक कर लीजिएगा। तो चक्के भी डाल दिए, कार की खिड़की भी बन गई। अब हम लाइट पे काम करेंगे। तो हमने दूसरा नोज़ल लिया है, ये फ्लावर बनाती हूँ मैं इस नोज़ल से। थोड़ा सा आपको अलग नोज़ल लेना है, बस वहाँ पे आपको दिखना चाहिए कि हाँ लाइट जैसा वो दिख रहा है। तो ये नोज़ल हमने इसमें इस्तेमाल किया है लाइट में, और लाइट तो पीला कलर का होता है और रेड कलर का होता है, मैंने पीला ही बना दिया है। और यहाँ पे अब कार पे स्टिकर वगैरह जो चिपके रहते हैं ना, तो वो थोड़ा सा Chocolate जो मेल्टेड था वो बच गया था, तो मैंने बस साइन का निशान लगाया और Chocolate से उसे फिल किया। अब ऊपर में भी मैं एक निशान लगा देती हूँ जिससे कि एक केक जो है भरा भरा दिखेगा और खूबसूरत भी लगेगा। तो यहाँ पे वहाँ वो निशान भी मैंने लगा दिया है। और उस बच्चे को ये केक बहुत ही पसंद आया है क्योंकि उसको केक बहुत पसंद है कार डिज़ाइन में। तो यहाँ पे हो गया। अब पीछे भी मैं एक सिंबल दे देती हूँ, जैसे कि टोयोटा का कार दिया रहता है ना, मैंने वही कोशिश किया था, उतना अच्छा तो बन नहीं पाया, लेकिन फिर भी मैंने एक निशान दे दिया। तो इस तरह से ये कार जो है वो कंप्लीट हुआ था। अब लगे कि ये कार है, इसके लिए मैंने ग्रास नोज़ल लिया है और ग्रीन कलर की क्रीम ली है और बस इस तरह से ग्रास इफेक्ट मैं दे देती हूँ। तो लग रहा है जैसे कि कार जो है ना ग्रास पे खड़ा है, घास पे। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करें। लेकिन हाँ, बार-बार सब्सक्राइब मत करें फ्रेंड्स, क्योंकि यदि आप पहले सब्सक्राइब कर चुके हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब ना करें। बेल का आइकन यदि नहीं प्रेस किया है तो उसे प्रेस करें और लाइक का बटन जरूर दबाएं। तो फ्रेंड्स, यदि पहली बार है तब सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करें। हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नई सी आइसिंग के साथ। तब तक अपना ध्यान रखें और thank you friends इस कीमती समय।